कोरोना महामारी से बचाव को लेकर लगे लॉकडाउन के बाद 1 जून से परिवहन सेवाएं बहाल हुई और 60 प्रतिशत क्षमता के साथ बसें सड़कों पर दौड़ रही है। कोरोना काल में बसें चलाने को लेकर परिवहन विभाग का क्या अनुभव रहा और लोगों को किस तरह जागरूक किया जा रहा है, इसको लेकर सिटी चैनल ने परिवहन विभाग के निदेशक जे एम पठानिया से बातचीत की।
Good Media में आपका स्वागत है। मैं हूं राहुल शर्मा और आप देख रहे हैं सिटी चैनल पे हमारी खास बातचीत। आज हमारे साथ मौजूद है हिमाचल के ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के director captain J M Pathania ji, जो वरिष्ठ आईएएस अधिकारी हैं और इस समय ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट की जिम्मेवारियां निभा रहे हैं। अ, सर, आपका सिटी चैनल पे स्वागत है।
Thank you very much.
A, sir, इस कोरोना काल के इस दौर में चैलेंजेस लेके ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट एक नया चैलेंज आपके सामने आया है। आपने एक तारीख से जो है बसेस हिमाचल में शुरुआत कर दी है। क्या देखते हैं, आपको क्या रिस्पांस मिला है अभी तक, किस तरह की आपको जो है रुझान मिले हैं लोगों से या आपके जो अधिकारी हैं उनसे?
देखिए, एक तारीख से हमारा जो ट्रांसपोर्ट ऑपरेशन जब इसका स्टार्ट हुआ था तो उसमें शुरुआत में तकरीबन सत्तर दिनों के बाद जब हम ऑपरेट कर रहे थे तो उस टाइम पे हमारे को पता नहीं था कि लोगों का रिस्पांस क्या होगा, क्योंकि अभी तक जो हमारा ऑपरेशन है वो हमारा कोरोना इन्फेक्शन में ही चल रहा है। तो इसको देखने के लिए हमने पूरी टीम जितनी भी थी, इवन हमारे जो परिवहन मंत्री हैं गोविंद ठाकुर जी, वो अपने आप ग्राउंड के ऊपर आए, उन लोगों ने उन्होंने भी इंटरेक्ट किया और हमारे जितने भी ट्रांसपोर्ट के हमारे ऑफिसर्स थे, आर टी ओज़ थे, रीजनल मैनेजर एच आर टी सी थे, एम डी एच आर टी C थे, वो सभी लोग फील्ड पे गए और मैं स्वयं अपना पांवटा साहब तक गया था और वहाँ पे हमने ये जानने की कोशिश की जो हमारे मेन तीन कंसर्न थे। पहला कंसर्न जो था, जो सबसे इम्पॉर्टेंट था कि लोगों की सेफ्टी जो है वो सबसे इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट एक ऐसा डिपार्टमेंट है जो कि अगर कहीं पे इन्फेक्शन है तो आगे हम ही स्प्रेड करेंगे, अगर बस में सैनिटाइजेशन प्रॉपर नहीं होगा, सेफ्टी प्रिकॉशन प्रॉपर नहीं होंगे। इसके साथ दूसरा हमारे को ये जानना बहुत ज़रूरी था कि इस कोरोना का जो इन्फेक्शन चल रहा है उसके दौरान लोगों का बिहेवियर कैसा है और लोग उसमें कैसे रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, क्योंकि ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट जो है ये नीड बेस्ड ही होगा। अब नीड बेस्ड में है कि अगर हमारे पास सौ आदमी आ रहा है तो हम सौ आदमियों को ही केटर करें, अगर पचास आदमी आ रहे हैं तो पचास को ही केटर करें। तो हमारे हिमाचल में सात हज़ार से ज़्यादा रूट जो है नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में चलते हैं, लेकिन अब जब यहाँ पे हम कोविड नाइन्टीन के क्राइसिस में हम चल रहे थे, हेल्थ क्राइसिस में, तो उसमें हमें देखना ज़रूरी था कि हमारी डिमांड कितनी है। तो अभी हमारा तकरीबन आज हमारा उन्नीस दिन हो गए हैं यहाँ पे इसको चलते। बहुत सारी चीज़ें स्ट्रीमलाइन हो गई, बीच में हमको कुछ कमियाँ भी नज़र आई, उसके ऊपर हमने उसमें एक्शन भी लिया।
जैसे सबसे पहले तो ये था कि हमारा बाईस सौ रूट जो थे फर्स्ट चले थे, लेकिन बाद में हमने देखा रिस्पांस लोगों का, तो ये बड़ी अच्छी बात है कि हमारा लोगों ने इस चीज़ को बड़ा सीरियसली लिया है और बहुत कम लोग अगर ज़रूरत है तभी निकल रहे हैं। और हमारा पैसेंजर्स जो हैं आज हमारी तकरीबन बारह सौ तेरह सौ बसेस ही हमारे रूट्स चल रहे हैं, लेकिन उसमें भी हमारा तकरीबन तकरीबन ऑक्यूपेंसी जो है वो काफ़ी कम रह रही है, दस से तीस परसेंट के करीब ऑक्यूपेंसी है। बहुत कम एरियाज़ हैं जहाँ पे कई बार हमारा साठ परसेंट से ऊपर हो जा रहा है और वहाँ पे हमारा रश भी हो जा रहा है। और हमारे जो रीजनल मैनेजर एचआरटीसी हैं, क्योंकि एचआरटीसी ही मेनली ऑपरेट कर रही है, वो time to time immediate action लेके अगर सर्विस कहीं पे ऐड करनी है तो ऐड कर देते हैं। साथ में आरटीओज़ हमारे जो हैं वो भी इस पे नज़र बना के रखे हुए हैं। दूसरा इम्पॉर्टेंट हमारे लिए ये था कि लोगों की सेफ्टी जो थी वो बहुत इम्पॉर्टेंट थी। उसके लिए हमारा बसों का सैनिटाइजेशन, हमारा जो उन लोगों को मास्क पहनना है या हमारा सीटों को खाली रखना है, तो वो सारा जो था हमने आईसी मटेरियल, जैसे अभी आपने देखा होगा, इवन मेरे ऑफिस में भी यहाँ पे लगा है कि कौन सी कुर्सी पे बैठना है, कौन सी पे नहीं बैठना है। तो ये हमारा हर बसेस के बीच में हमने इसको लगा रखा है और लोग उसको रिलीजियसली फॉलो कर रहे हैं। और बड़ी अच्छी बात यह है कि लोग हमारे ड्राइवर कंडक्टर की मदद भी कर रहे हैं साठ परसेंट को मेंटेन करने के लिए। तीसरा हमने लोग इसमें ये देखा कि हमारे जो ड्राइवर कंडक्टर हैं वो तो लोग लगातार चलेंगे, लोगों के कंटेक्ट में भी आएंगे, तो इसलिए हमारा इम्पॉर्टेंट ये था कि उनकी सेफ्टी जो है वो बहुत इम्पॉर्टेंट थी। तो उनके लिए हमारा, जैसे अभी आपने देखा होगा, हर कंडक्टर हमारा मास्क लगा के जा रहा है, फेस शील्ड उनके पास है, हैंड सैनिटाइज़र उनके पास है, ग्लव्स उनके पास हैं। तो ये सारा का सारा चीज़ें जो हैं, इससे हमारे कंडक्टर ड्राइवर जो हैं उनकी सेफ्टी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट थी। और हमारी सक्सेस इसी में है कि बीमारी एक जगह से दूसरी जगह ना फैले। और सेकंड इंपॉर्टेंट है कि हमारे ड्राइवर कंडक्टर हैं उनमें से एक भी आदमी संक्रमित ना हो। तो ये हमारा चैलेंज जो है वो हमारा रहेगा और अभी तक आप सभी के सहयोग से और भगवान की दया से सारा ठीक ही चल रहा है।
अ, सर, Shimla की रूट्स की अगर बात करें, जैसे हिमाचल में कुछ रूट्स ऐसे हैं जहाँ पे ऑफिसेज ज़्यादा हैं, जैसे राजधानी Shimla की हम बात करें तो यहाँ पे ऑफिसेज बहुत हैं, प्राइवेट भी है, सरकारी भी है। तो इसमें आसपास के इलाके जैसे मशोबरा से, शोगी से या टूटू ढेंडा घनाटी से और आसपास के इधर जुनगा की तरफ से भी लोग काफ़ी आते जाते रहते हैं। लेकिन एक छोटी सी समस्या ये आ रही है कि कुछ रूट्स पे जो है सवारियाँ ज़्यादा हो रही हैं, प्राइवेट बसेस नहीं चल रही हैं, तो उसमें लोगों को दो दो घंटे एक एक घंटे इंतज़ार करना पड़ रहा है। इसके ऊपर परिवहन विभाग किस तरह से नज़र बना के रख रहा है और क्या इनकी प्लानिंग है आने वाले टाइम में, क्योंकि लोग तो अब नॉर्मली ऑफिसेज की तरफ आ रहे हैं, अपने बिजनेस की तरफ आ रहे हैं, तो इसके लिए क्या प्लानिंग है सर?
नहीं, इसमें हमारा अभी तक जैसे मैंने आपको पहले कहा कि अभी हमारा तकरीबन तकरीबन जो ट्रांसपोर्टेशन है स्ट्रीमलाइन हो गई है। अब जहाँ तक वेटिंग का सवाल है, वो इन सर्कमस्टांसेस में जब हम चलेंगे तो हमारे को वेटिंग अवॉइड करना थोड़ा सा असंभव सा रहेगा। उसका कारण ये है कि अब हमारी जो बसेस की फ्रीक्वेंसी जो है, जैसे मैंने आपको पहले कहा कि ऑक्यूपेंसी हमारी तकरीबन 10 से 30 परसेंट रह रही है। अगर हम प्राइवेट की बात करें, प्राइवेट वालों को तो बेचारों को लॉस है ही है, क्योंकि उनका तो सारा कुछ जेब से लगेगा। इवन एचआरटीसी को भी हम वायबिलिटी देखना पड़ेगा कि उनका खर्चा कितना है और उनको इनकम कितना है। अब हम जब 10-30 परसेंट की ऑक्यूपेंसी है तो वहाँ पे अगर किसी आदमी को एक आधे दो घंटे वेट करना पड़ता है, वो अनअवॉइडेबल है, क्योंकि सर्विसेज को इंक्रीज़ इस ऑक्यूपेंसी पे करना पॉसिबल नहीं होगा। लेकिन हाँ, ये ज़रूरी है कि अगर कहीं पे लोग बढ़ रहे हैं, पैसेंजर इंक्रीज़ हो रहे हैं, तो उस केस में हमने हमारे जो आर टी ओज़ और आर एम्स हैं वो इमीडिएटली उसका एक्शन लेके वहाँ पे एडिशनल सर्विसेज, क्योंकि हमारी मैक्सिमम बसेस अभी खाली पड़ी हुई हैं, वहाँ पे हमारा जो है बसेस नहीं चल रही हैं, तो हमारे पास पॉसिबिलिटी है कि हम इमीडिएटली सर्विस को इंक्रीज़ कर दें और उसके लिए हमारे आर टी ओज़ और आर एम्स जो हैं वो टाइम टू टाइम उसमें करते रहते हैं। इवन पब्लिक भी आर टी ओज़ के नॉलेज में लेके आ सकती है, हमारे नॉलेज में लेके आ सकती है कि किसी जगह के ऊपर अगर ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है तो सर्विस को इंक्रीज़ या डिक्रीज़ किया जा सकता है।
अ, सर, अब बात करें सरकारी परिवहन विभाग की तो होगी, अब प्राइवेट जो निजी बस ऑपरेटर्स हैं उनकी भी कुछ समस्याएं हैं, अब सरकार ने कुछ उनको रियायतें भी दी हैं, तो आने वाले टाइम में क्या प्लानिंग है सरकार की कि प्राइवेट ऑपरेटर्स भी जो अप्लाई कर सकें हिमाचल के अंदर, उनको कुछ सहूलतें वो डिमांड कर रहे हैं कि हमारे को दी जाएँ, उस पर क्या चल रहा है सर?
देखिए, मेरा ख्याल इसमें मैं आपके नॉलेज में भी लाना चाहूँगा और जो हमारे सुनने वाले लोग हैं उनके भी नॉलेज में लाना चाहूँगा कि आ, हमारा बेसिकली आप देखेंगे तो हिमाचल प्रदेश पहली स्टेट है जिसने चार महीने के लिए अप्रैल से लेके अप्रैल, मई, जून, जुलाई, इकतीस जुलाई तक हमने सारे जितने भी टैक्स थे वो सारे माफ़ कर दिए हैं। और हमारा किसी देश में किसी भी स्टेट ने नहीं किया था। अब किसी ने दो महीने के लिए किया है, किसी ने तीन महीने के लिए, किसी ने एक महीने के लिए, लेकिन उन्होंने भी बड़ा लेट किया। तो इसी को देखते हुए, क्योंकि बेसिकली अगर आप देखें तो हमारे प्राइवेट ऑपरेटर जो हैं उनका तकरीबन तैंतीस सौ बसों की फ्लीट है, एचआरटीसी की इकतीस सौ बसों की फ्लीट है, तो हमारा इक्वल पार्टनर हैं प्राइवेट लोग। और गवर्नमेंट भी ऐसा चाहती है, परिवहन विभाग भी ऐसा चाहता है कि ये लोग कंफर्टेबल रहें। लेकिन अब आप अगर प्रेजेंट सिनेरियो अगर आप देखेंगे तो जहाँ पे लोग ही नहीं आ रहे हैं, क्योंकि लोगों के लिए और हमारे लिए भी और सरकार के लिए भी लोगों की हेल्थ जो है वो सबसे इम्पॉर्टेंट है। अब आप देखें कि 10 से 30 परसेंट अगर ऑक्यूपेंसी है तो उस केस में अगर कहीं पे किराया बढ़ा दिया जाए जैसे वो डिमांड कर रहे हैं, या उसके ऊपर भी सरकार फैसला करेगी टाइम टू टाइम, because मुख्यमंत्री महोदय उन्होंने उनके साथ भी मीटिंग हुई थी, वो भी टाइम टू टाइम इसको डिस्कस करते रहते हैं, डिपार्टमेंट से पूछते रहते हैं। परिवहन मंत्री हैं उनके साथ भी मीटिंग इनकी हुई थी। लेकिन अगर मेरा ऐसा मानना है एज ए डायरेक्टर, जो मेरा फील्ड का फीडबैक है उसके मुताबिक अगर हम किराया बढ़ाते भी हैं तब भी उनकी सर्विस वायबल होना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि 10-20 परसेंट से हमारा ऑक्यूपेंसी से नहीं चलेगा। अब आ गई बात यहाँ पे कि हमारा जो बसेस हैं, हमने फिर ये फ्रीडम दिया है कि जो आदमी को ऐसा लगता है कि उसका रूट ऑपरेशनल हो सकता है वो चलाए, जिसको नहीं हो सकता वो ना चलाए। इसीलिए हमने उनका जो पासिंग था, अभी हमारा जब व्हीकल पास करवाते थे या फिटनेस के लिए आते थे हमारे पास, तो कम से कम उनका पचास साठ हज़ार रुपये का खर्चा हो जाता था। बस में पेंट करवाना है या छोटा मोटा रिपेयर करवाना है, जो कि मैकेनिकल फिटनेस से कंसर्न नहीं है। तो इस सिचुएशन को देखते हुए जब इनका पूरा डिस्ट्रेस में है, इनका इनकम कम है, तो वो हमने माफ़ कर दिया कि ठीक है कि आप ये सारी चीज़ों को छोड़ दीजिए, आप सिर्फ मैकेनिकल चीज़ों की तरफ ध्यान दें जिसमें इनका 20 25 30 परसेंट खर्चा ही होगा, बाकी इनको सत्तर अस्सी परसेंट का खर्चा इनको नहीं करना पड़ेगा। बाद में जब टाइम ठीक होगा, इनकी इनकम ठीक होगी, तो ये लोग करवा सकते हैं। इसी तरह से अभी और भी प्रपोजल्स हैं जो आगे आने वाले समय में जो गवर्नमेंट टाइम टू टाइम सोच रही है, लेकिन अभी इस सर्कमस्टांसेस में चीज़ें जो हैं वो किसी के भी कंट्रोल में नहीं है। तो इसलिए ऐसा नहीं है कि हमारे को या गवर्नमेंट को इनका ख्याल नहीं है। पूरा इनका, इनके साथ हमारी डेली मीटिंग होती है, फ़ोन पे भी बात होती है, और मेरा ख्याल से टाइम टू टाइम हमारे जो परिवहन मंत्री हैं उनसे भी मिलते रहते हैं। अभी मेरे ख्याल कल परसों भी ये लोग मिले थे और हमारे को भी इसके बारे में टाइम टू टाइम हमारे से इन्फॉर्मेशन ली जाती है। हम कोशिश करेंगे कि जहाँ से भी हमारा स्कोप हो हम इनको पूरा मदद करें और जल्दी से जल्दी इनका ऑपरेशन शुरू हो।
जी सर, ये तो कोरोना को लेके बातचीत थी। अब इसके बाद कुछ परिवहन विभाग द्वारा सेफ्टी के लिए भी कई उपाय किए जा रहे हैं, तो आने वाले टाइम में जो सड़क दुर्घटनाएं हैं या उनको रोकने के लिए किस तरह के प्रोग्राम चलाएंगी सरकार, जो उसके लिए क्या प्लानिंग आप लोगों ने की है अभी?
देखिए, इसमें आपको याद होगा कि हमने 4 अगस्त 2019 को हमने रोड सेफ्टी कैंपेन लॉन्च किया था और हमारा ये कैंपेन जब इसको डिज़ाइन किया गया था तो इसमें बिल्कुल जो परिवहन विभाग की टीम है जिसको लीड किया था हमारे परिवहन मंत्री ने, उसके बाद ये फैसला हुआ कि हम करें क्या, क्योंकि हिमाचल प्रदेश में एक छोटा सा प्रदेश है और उसमें 3000 से ज़्यादा एक्सीडेंट हर साल होते हैं और 1200 लोगों की जान हर साल जाती है और नेशनल एवरेज से हम बहुत आगे हैं। एक हिली एरिया होने का कारण भी हमारा हो सकता है, लेकिन दूसरा जब हमने इसको डेटा को एनालाइज़ किया तो उस टाइम पे ये देखा कि 95.4 परसेंट एक्सीडेंट जो हमारे थे वो मानवीय भूल के कारण थे। इसका मतलब ये है कि ओवर स्पीडिंग, शराब पी के गाड़ी चलाना, मोबाइल यूज़ करते हुए गाड़ी चलाना, गलत ओवरटेकिंग करना, ओवर स्पीडिंग करना, तो ये मेजर कारण जो थे ये सिर्फ मानवीय भूल के कारण थे। और इसको हम ये बोल सकते हैं कि हमारा ट्रांसपोर्ट या ट्रैफिक का सेफ्टी कल्चर यहाँ पे नहीं होना इसका कारण था।
अब अगर हम कॉमन सेंस से भी सोचें तो हमारा चालीस हज़ार किलोमीटर की सड़कें अगर हैं, पैंतीस चालीस हज़ार किलोमीटर की, तो वहाँ पे संभव नहीं है कि हर इंच के ऊपर हम पुलिस को तैनात कर दें या हम ट्रांसपोर्ट विभाग के लोगों को तैनात कर दें। अब ये कैसे होगा? अब ये तभी पॉसिबल है जब हर सिटीज़न इसको एक कल्चर के रूप में अपनाएगा। अगर कोई आदमी, बच्चा कोई या कोई आदमी मोटरसाइकिल चला रहा है तो उसका एक ड्रिल हो कि वो हेलमेट पहन के जाए। अगर कोई आदमी व्हीकल चला रहा है और उसको नींद आ रही है तो उसको ड्रिल हो कि वो गाड़ी को साइड में ले जाके थोड़ा रेस्ट करे, फ्रेश होके दोबारा फिर चले। तो एक जो रोड सेफ्टी का कल्चर जनरेट करने के लिए फिर फैसला ये हुआ कि हम इसको कैंपेन को तब तक चलाएंगे जब तक रोड सेफ्टी हिमाचल में कल्चर नहीं बन जाता, और वो चाहे दो साल लगें चाहे तीन साल लगें। लेकिन आपको ये जान के खुशी होगी कि हमारा अगस्त से लेकर दिसंबर तक इसके बीच में हमारी जो एक्टिविटीज़ हुई थी उसमें आपने सुना होगा हमारे जिंगल्स चल रहे हैं, हमारा एफएम में चल रहा है, हमारा ऑल इंडिया रेडियो पे चल रहा है, इसके साथ हमारा फेसबुक पेज है, उसके साथ हमने लोगों को इंगेज किया, इसके साथ हमारी डिफरेंट ड्राइवर्स के साथ, ट्रांसपोर्टर्स के साथ हमारी वर्कशॉप हुई, इसके साथ हमारा स्कूल के बच्चों में रोड सेफ्टी कंपटीशन किए गए। अभी हमारा ये प्रोसेस जो चल ही रहा था, बीच में फिर ये लॉकडाउन वाला या कोविड का क्राइसिस हमारे बीच में आ गया, तब से हमारी एक्टिविटीज़ में थोड़ी ब्रेक लगी थी। लेकिन हमारा ये आपको मैं बताना चाहूँगा कि मेन डिपार्टमेंट का फोकस यही है कि रोड सेफ्टी को एक कल्चर के रूप में डेवलप करें। जैसा कि अक्सर हमने जब इसको डिज़ाइन किया था कैंपेन को, तो उस टाइम पे हमने ये देखा था कि जैसे अभी आज से 20-25 साल पहले हमारे पब्लिक ट्रांसपोर्ट में जब भी आदमी जाता था तो वहाँ पे सिगरेट पीना शुरू कर देता था। लेकिन आज अगर आप देखें तो कोई आदमी सोच भी नहीं सकता कि बस में मेरे को सिगरेट पीना है। तो एक कल्चर बन गया, हर आदमी को पता है, अगर, अगर कोई कोशिश करता भी है तो हमारा जो पैसेंजर्स हैं या को पैसेंजर उनके साथी हैं वही उनको मना करते हैं या ड्राइवर कंडक्टर मना करता है। तो इस किस्म का कल्चर जिस दिन हिमाचल में जनरेट होगा तो रोड सेफ्टी बिल्कुल इंश्योर हो जाएगी।
आ, सर, आप परिवहन विभाग द्वारा डिजी ऐप ऐप भी एक लॉन्च की गई है, उसमें क्या क्या सुविधाएं हैं, क्या उसके फंक्शनल है, क्या किस तरह से उपयोग जन, जनता जो है कर सकती है, थोड़ा सा बताएं सर।
आ, ये हमारा जो प्रोजेक्ट था बेसिकली इसको हमने ये देखा कि जैसे आप देखें कि हमारा बैंकिंग सिस्टम है, आज से 15-20 साल पहले तो हमारा जब बैंक में खाता खोलना होता था तो हमको वहाँ पे लाइन में लगना पड़ना था। अगर हमको बैंक से पैसे निकालने होते तो हम विड्रॉल स्लिप भरते थे, फिर लाइन में खड़े होते थे। लेकिन आज अगर आपको रात को दो बजे भी पैसे निकालने तो आप जाके एटीएम से निकाल सकते हैं। अब आप देखें कि ये सिस्टम जो है ये इनको डेवलप करने के लिए एक सोच बनाने की ज़रूरत है। और हमारा जो विभाग, जैसे मैंने आपको पहले ये कहा कि हमारा जो वर्किंग का, का सिस्टम है वो हमारा जितना, जैसे अभी हमारा डायरेक्टरेट में पूरी टीम एक टीम के रूप में काम करती है और साथ में जो हमारे मिनिस्टर हैं वो भी बिल्कुल टीम के साथ ही वहाँ पे लीड करते हैं। तो ये हमने फ़ैसला ये किया था कि हम क्यों ना ट्रांसपोर्ट विभाग की सारी सर्विसेज को ही हम ऑनलाइन कर दें।
मेरा ख्याल से कुछ चीज़ों को छोड़ के <clears throat> customers को हमारे पास यहाँ पे आने की ज़रूरत ही नहीं है। तो वो हमारा तकरीबन लॉकडाउन के पीरियड में जब हमारा ऑफिस नहीं लगे थे, वर्क फ्रॉम होम चल रहा था, तो उस टाइम को हमने अवेल किया और हमने एक एप्लीकेशन तैयार किया है, एप्लीकेशन जिसमें जितनी भी ट्रांसपोर्ट से सर्विसेज हैं वो सारी की सर्विसेज ऑनलाइन लोग ले सकते हैं। चाहे वो लोग अपने घर से उस सर्विस को अवेल करें, चाहे वो लोक मित्र केंद्र में जाके उसको अवेल करें, या फिर हमारे आरटीओ ऑफिस में हमारा फैसिलिटेटर वहाँ पे रहेगा एक साल के लिए, जो उनको गाइड करेगा कि सर्विसेज को अवेल कैसे करना। अब इसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा मैं समझता हूँ कि हमारे को ये जो कोविड नाइन्टीन क्राइसिस है इसमें होगा, क्योंकि हम चाह रहे हैं कि फ़िज़िकल डिस्टेंसिंग मेंटेन हो और ये जो एप्लीकेशन है ये हमारे को पूरा कारगर साबित होगी, क्योंकि हमारे ऑफिस में लोग नहीं आएंगे, भीड़ नहीं रहेगी और हमारा जो संक्रमण है उसको फैलने से हम एटलीस्ट परिवहन विभाग के माध्यम से जितने भी हमारे ऑफिसेज हैं वहाँ से हम उनको बचा पाएंगे।
अ, सर, लास्ट में इस समय आपको हिमाचल की जनता हमारे लाइव चैनल पे भी देख रहे हैं और चैनल पे भी देख रहे हैं, अ, आप कोई संदेश इस कोरोना काल के दौरान क्या संदेश देना चाहेंगे और इससे उबरने के बाद क्या-क्या आगे के लिए क्या प्लानिंग्स करनी चाहिए, थोड़ा आप अपने विजन के अनुसार कुछ बताएं।
इस वक्त हमारा जो कोरोना क्राइसिस में एक तो सबसे पहले मैं सभी को ध्यान में लाना चाहूँगा कि हमारा जो गवर्नमेंट के डिसीजंस रहे हैं जिसमें अभी तक हमने इंटर स्टेट मूवमेंट को स्टार्ट नहीं किया है, या अभी तक हमारा इंटर स्टेट मूवमेंट जो आदमियों की है या लोगों की मूवमेंट है उस पर रिस्ट्रिक्शंस हैं। मेरा ख्याल से एक बहुत अच्छी बात है। और हिमाचल में अभी जो संक्रमण है उसकी, उसकी, उसकी जो लिमिट है बहुत कम है। अ, मेरा सभी से अनुरोध ये है कि हमारे पास अगर जैसे सबसे पहले तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट, उसमें जब भी हम निकलें अपने घर से तो एक चीज़ दिमाग में ये लगा के रखें कि हमारे पास जो संक्रमण है ये हमारे फेस से ही हमारे को हो सकता है, जिसमें आँख है, नाक है और मुंह है। अगर अब हम इन, इनको फेस को बचा लेंगे तो हमारे को संक्रमण होने का कोई ख़तरा नहीं है। तो इसलिए कुछ ड्रिल जो है वो हर सिटीज़न को वहाँ पे, अ, उसको फॉलो करना है। सबसे पहले तो मास्क इसको रिमूव नहीं करना, मास्क को हमेशा पहन के रखना है, स्पेशली जब आप क्राउड में हैं या लोगों के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं। अब वो कोई भी आदमी हो, आपका दोस्त है, रिश्तेदार है या किसी भी आदमी से आप मिल रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग एसिम्टोमेटिक भी हैं, तो हम ऐसा नहीं मान सकते कि किसी को इन्फेक्शन नहीं है। दूसरा, हम एक मीटर का डिस्टेंस या डेढ़ मीटर का डिस्टेंस या छः फुट का डिस्टेंस जो है उसको हम मेंटेन करें, क्योंकि जब भी हम बात करते हैं तो हमारे मुंह से जो ड्रॉपलेट आते हैं या हम जब छींक मारते हैं या खांसी करते हैं तो हमारे जो फेस से या नाक से ड्रॉपलेट आते हैं उसके माध्यम से ये इन्फेक्शन आती है। अगर मैंने मास्क पहना है और जो आदमी मेरे साथ बात कर रहा है उसने मास्क पहना है तो संक्रमण का खतरा हमारे को नहीं होगा।
तीसरा, हमारा हाथ, कई बार हम कहीं पे हैंडल को टच कर रहे हैं, कई बार किसी चीज़ों को टच कर रहे हैं, तो उसमें पॉसिबल हो सकता है कि वहाँ पे संक्रमण हो और उसके बाद उसको टच करने के बाद अगर हम मुंह पे हाथ लगाएं तो वो इन्फेक्शन हमारे मुंह पे, हमारे इन्फेक्शन हमारे को आ सकती है। इसलिए ये आदत डालनी है कि जब भी हम फेस पे हाथ लगाएं उससे पहले या तो साबुन से हाथ धो लें या फिर हैंड सैनिटाइज़र के साथ उसको सैनिटाइज़ कर लें। अगर इस प्रोटोकॉल को हम फॉलो करते हैं तो मेरा ख्याल से हमारे को नॉर्मल लाइफ जीने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, नॉर्मल चीज़ों को हम काम को कर सकते हैं। इम्पॉर्टेंट ये है कि हमारे पास जो 60 परसेंट का ऑक्यूपेंसी है, इसको हम अपनी बसेस में मेंटेन करें। अगर कोई आदमी उसको वायलेट करने की कोशिश करता है तो पैसेंजर उसी का ख्याल रखें, पैसेंजर उसको अपोज करें, क्योंकि हमारे ड्राइवर और कंडक्टर के लिए संभव नहीं है कि हर आदमी से लड़ाई किया जाए या हर आदमी को वो समझाता रहे। इसमें अगर लोगों का साथ रहेगा तो मेरा ख्याल से हमारे ट्रांसपोर्ट को एक बिल्कुल सेफ़ ट्रांसपोर्ट के रूप में हम चला पाएंगे। सिमिलरली आप जो दूसरे भी क्रियाकलाप हैं, जैसे अभी हमारे पास हमारा ऑफिस में नॉर्मल एक्टिविटी चल रही है, अब हमारा जो चेयर्स हैं उनका लेआउट थोड़ा चेंज किया है, उसको तकरीबन छः फुट का डिस्टेंस हमने रखा हुआ है। चेयर्स के ऊपर हमने मार्क किया है किस पे बैठना है किस पे नहीं बैठना है। ऑफिस में ये प्रोटोकॉल है कि जब भी कोई आदमी आएगा तो फेस मास्क लगा के रखेंगे, जगह जगह पे सैनिटाइज़र है वहाँ पे हाथ को सैनिटाइज़ करेंगे। हमने रिसेप्शन सेंटर भी शुरू किया है जहाँ पे अगर कोई आदमी सिर्फ कागज़ ही देने आ रहा है तो उसको ऑफिस में आके इंटरेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ पे आप दे दें। वहाँ पे हम एक्नॉलेज भी करते हैं कि आपकी हमारे पास मटेरियल आ गया है, डॉक्यूमेंट आ गए हैं, और हम उसको काम को सुविधा के मुताबिक काम को करके उनको इंटीमेट भी करते हैं। तो इस किस्म के अगर फॉलो करेंगे तो हम नॉर्मल लाइफ को जी सकते हैं और बड़े हेल्दी तरीके से जी सकते हैं और संक्रमण को भी रोक सकते हैं।
सर, सिटी चैनल से बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये है वरिष्ठ आईएएस अधिकारी जे एम पठानिया जी, जो अभी परिवहन निदेशक के तौर पे अपनी सेवाएं दे रहे हैं। इन्होंने स्पष्ट तौर पे कहा है कि हिमाचल में जो परिवहन सेवाएं हैं वो निरंतर जारी रहेगी और जहां जहां से डिमांड बढ़ती जाएगी, जिस तरह से डिमांड होती रहेगी तो वहाँ पे बसेस सर, बस सर्विसेज है उसको और इंक्रीज़ किया जाएगा। साथ ही इन्होंने मैसेज भी दिया है कि सभी लोग सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, जब बाहर निकले तो मास्क ज़रूर पहनें और जब भी जाएँ तो सेफ्टी का खास ख्याल रखें। तो सिटी चैनल के लिए Shimla से वैभव ठाकुर और देव कुमार के साथ राहुल शर्मा की रिपोर्ट।